ओम शांति। आज 24 अक्टूबर 2021 है। अक्सर करके हम दो शब्दों को प्रयोग करते हैं, आधार और फाउंडेशन। क्या आधार है और फाउंडेशन किसको कहा जाता है, और हमारी साधना वो किस आधार और किस फाउंडेशन पे होनी चाहिए और किस पे नहीं होनी चाहिए, ये बातें आज बाबा ने हमें स्पष्ट की हैं। तो आइए जानते हैं आज के Avyakt Ishare. साधनों को आधार नहीं बनाओ, लेकिन साधना के आधार से साधनों को कार्य में लगाओ। यदि साधना की स्थिति में रह साधनों को कार्य में नहीं लगाते, कोई ना कोई आधार को अपनी उन्नति का आधार बना देते हो, तो जब वह आधार हिलता है तो उमंग उत्साह भी हिल जाता है। वैसे आधार लेना कोई बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन आधार को फाउंडेशन नहीं बनाओ। आज बाबा ने इन दो शब्दों को बहुत ही इशारों से लेकिन हमें सोचने के लिए मजबूर किया कि आधार और फाउंडेशन, इनमें क्या अंतर है। जैसे कोई व्यक्ति को चलने में तकलीफ़ होती है तो वो छड़ी का या किसी के सहारे का आधार लेता है, लेकिन वो आधार टेम्प्ररी है, केवल उस समय उस स्थिति के लिए है। और फाउंडेशन, फाउंडेशन वो डीप आधार है जिसके बल पर हम आगे की पूरी पूरी अपनी बिल्डिंग की रचना रचते हैं। तो आधार एक बार को टेम्प्ररी होता ही है और हो भी सकता है, जो बाबा ने कहा गलत नहीं है, लेकिन वो सदा नहीं रहेगा। और फाउंडेशन एक बार डल गया फिर उसको हम बदल नहीं सकते हैं। और वैसे भी जब जितनी ऊंची बिल्डिंग हमें बनानी होती है उसके हिसाब से उतना ही गहरा फाउंडेशन हमें बनाना होता है। अगर फाउंडेशन थोड़ा है तो एक लिमिट के बाद आप आगे बिल्डिंग को बना नहीं सकते। हमारी बिल्डिंग, हमारा पुरुषार्थ, हमारी प्रारब्ध, ये कितनी बेहद की प्राप्ति हमें कराने वाली है, इसलिए इसका फाउंडेशन भी इतना ही मजबूत चाहिए। वर्तमान समय हम जिन भी चीज़ों को अपने उन्नति का, फिर भले ही वो कोई व्यक्ति हो या कोई वो विधि हो योग की या कुछ भी वस्तु हो, अगर हम किसी भी चीज़ को वर्तमान समय आधार बनाते हैं तो वो हर चीज़ उसकी वैलिडिटी है, उसकी लिमिटेशंस है।
केवल एक परमात्मा ही है जो कि अजर अमर अविनाशी है, इसके अतिरिक्त और कोई भी चीज़ अजर अमर अविनाशी नहीं है। तो अगर हम किसी और चीज़ को आधार बनाते हैं तो वो भी आधार अजर अमर अविनाशी नहीं हो सकता। इसलिए बाबा ने हमारा अटेंशन खिंचाया है कि वो समय भी आएगा जब हर चीज़ अपने यूजेज के अनुसार तमो प्रधान हो चुकी है और हर चीज़ की शक्ति ख़त्म होते होते वो वो चीज़ ही, वो वस्तु ही नहीं रहेगी। ऐसे समय पर वो आत्माएं जिन्होंने एक अजर अमर अविनाशी सत्य चित्त आनंद स्वरूप परमात्मा को अपने जीवन का मात्र आधार नहीं लेकिन फाउंडेशन बनाया है, उनके दम पे ही अपने सारे कार्य कर रहे हैं, वही आत्माएं सच्ची साधना की लाइट के आधार से प्रत्यक्ष होंगी। तो अभी भी बहुत समय रहा नहीं, लेकिन जितना भी समय है उस आधार से हम अपने फाउंडेशन को चेक ज़रूर करें। ओम शांति।